गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैंने प्रीवियस वीडियो में रिवीजन में do as directed के आंसर्स को डिस्कस किया था। तो आज मैं आपको स्टोरी सम्स सॉल्व करना सिखाऊँगी। ये स्टोरी सम्स आपके बुक के एक्सरसाइज नाइन सी के स्टोरी सम्स है। यहाँ मैं टू स्टोरी सम्स को सॉल्व करना सिखाऊँगी और बाकी के स्टोरी सम्स आप खुद से सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ हम स्टोरी सम को पहले रीड करेंगे, समझेंगे, फिर हम विद स्टेटमेंट इसे सॉल्व करेंगे। फर्स्ट स्टोरी सम है a man travelled seven kilometre five hundred metre in the first hour five kilometre six hundred eighty five metre in the second hour and two kilometre one hundred twenty three metre in the third hour. How far did he travel in the three hours? तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक मैन है जिसने पहले एक घंटे में seven kilometre five hundred metre distance travel किया। फिर उसने दूसरे एक घंटे में five kilometre six hundred eighty five metre travel किया। फिर उसने तीसरे एक घंटे में two kilometre one hundred twenty three metre travel किया। तो यहाँ हमें बोला जा रहा है फाइंड करने के लिए कि उस आदमी ने, उस मैन ने टोटल डिस्टेंस कितने ट्रैवल किए थ्री आवर्स में, ये हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट आवर में उसने जितना ट्रैवल किया ये दिया है, सेकेंड आवर में उसने जितना ट्रैवल किया है डिस्टेंस ये भी दिया है, और थर्ड आवर में उसने जितना ट्रैवल किया ये दिया है डिस्टेंस। तो यहाँ तीनों आवर का दिया है। तो यहाँ पे हमें टोटल डिस्टेंस फाइंड करना है कि उसने टोटल डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया इन थ्री आवर्स में। तो यहाँ हम क्या करेंगे, टोटल हमें फाइंड करना है तो ऐड करेंगे। मैन फर्स्ट आवर में कितने ट्रैवल किए, सेकेंड आवर और थर्ड आवर में जितना भी उसने ट्रैवल किया उसे हम ऐड कर लेंगे, हमारा total distance travel in three hours आ जाएगा। ओके, तो यहाँ देखिए, यहाँ मैंने पहले से स्टेटमेंट लिख के रखा है। A man travel in the first hour. First hour में मैन कितना ट्रैवल किया, कितना distance, seven kilometre five hundred metre. तो यहाँ हम लिख देंगे seven kilometre five hundred metre. Next है a man travel in the second hour. Second hour में उसने कितने ट्रैवल किया, five kilometre six hundred eighty five metre.
तो यहाँ लिखेंगे five kilometre six hundred eighty five metre. Next है a man travel in the third hour. Third hour में उसने कितना ट्रैवल किया? Two kilometre one hundred twenty three metre. तो यहाँ हम लिखेंगे two kilometre one hundred twenty three metre. तो यहाँ हमने लिख दिया। अब हम इसे ऐड करना है, तो ऐड हम यहाँ करेंगे। यहाँ पे हमारा स्पेस नहीं है प्रॉपरली, इसलिए हम यहाँ ऐड करेंगे। तो यहाँ हम ऐड करेंगे। पहले हम जो यूनिट है किलोमीटर और मीटर वो ऊपर लिख देंगे और इसके नीचे में जो नंबर्स आएंगे वो हम इसके नीचे लिखेंगे, किलोमीटर का किलोमीटर में और मीटर का मीटर में। तो यहाँ देखिए फर्स्ट आवर में इसने कितना ट्रैवल किया, seven kilometre five hundred metre. तो किलोमीटर में हम सेवन लिखेंगे और मीटर में फाइव हंड्रेड। नेक्स्ट है सेकेंड आवर में उसने कितना ट्रैवल किया, five kilometre six hundred eighty five metre. Kilometre में फाइव लिखेंगे, मीटर में सिक्स हंड्रेड एटी फाइव। नेक्स्ट है थर्ड आवर में उसने कितना ट्रैवल किया, two kilometre one hundred twenty three metre. Kilometre में हम लिखेंगे टू और मीटर में वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री। अब हमें ऐड करना है, प्लस का साइन देंगे और ऐड करेंगे। Zero plus five five, five plus three eight, zero plus eight eight, eight plus two ten, ten का हम यहाँ जीरो लिखेंगे और वन यहाँ carry over. One plus five six, six plus six twelve, twelve plus one thirteen, thirteen का हम थ्री लिखेंगे और वन यहाँ कैरी ओवर किलोमीटर में। One plus seven eight, eight plus five thirteen, thirteen plus two fifteen, तो हम यहाँ लिखेंगे फिफ्टीन। तो ये हमारा आंसर आया fifteen kilometre three hundred eight metre. तो ये हमारा क्या आंसर आया वो भी हमें स्टेटमेंट लिखना होगा। तो हम यहाँ लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे हम total distance a man travels, a man travels in three hours. Three hours में उसने कितना ट्रैवल किया is equal to this, तो हम यहाँ पे लिख देंगे fifteen kilometre and three hundred eight metre. तो यहाँ हमने लिख दिया with statement total distance a man travels in three hours. तो उसने टोटल कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया थ्री आवर्स में, से हमने ऐड किया तो आया fifteen kilometre three hundred eight metre. Okay, नेक्स्ट है a 10 metre 78 centimetre long pole was put in a pond to measure its depth. If 4 meter 83 centimeter of pole remains outside water, what is the depth of the pond? तो यहाँ बोला जा रहा है कि ये एक लंबा सा पोल है जिसका लेंथ है 10 मीटर 78 सेंटीमीटर, उसे पॉन्ड में डाला गया, पॉन्ड के पानी में, उस पॉन्ड का गहराई जानने के लिए, डेप्थ जानने के लिए। पॉन्ड आप जानते हो क्या होता है? पॉन्ड लेक जैसा होता है जहाँ पे पानी होती है, जहाँ पे फिश होता है। तो उस पॉन्ड का गहराई जानने के लिए 10 मीटर 78 सेंटीमीटर लंबा पोल डाला गया पॉन्ड के पानी में। लेकिन उस पोल में, उस पोल का 4 मीटर 83 सेंटीमीटर जो है लेंथ उस पोल का, वो पानी के बाहर था। ओके, उस प-, पानी के, वो पॉन्ड के पानी के बाहर था। तो यहाँ पे हमें पूछा जा रहा है कि what is the depth of the pond. तो यहाँ हमें फाइंड करना है कि पॉन्ड का डेप्थ क्या है। तो टोटल पोल का लेंथ इतना था, तो जब वो उसे पानी में डाला गया, पॉन्ड के पानी में, तो उस पोल का इतना जो लेंथ है 4 मीटर 83 सेंटीमीटर, वो पानी के बाहर ही रह गया। ठीक है, तो यहाँ पे हमें फाइंड करना है कि वो पॉन्ड का गहराई कितना है। तो यहाँ पे हम total pole, total length of a pole में से जितना पोल जो है वो पानी के बाहर रह गया वो हम माइनस कर देंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो हमारा डेप्थ ऑफ the pond आ जाएगा। क्योंकि जितना, जितना लेंथ जो है वो पोल का वो पानी के अंदर था उतना ही तो गहराई होगा ना पानी का, है ना। तो जितना पोल जो है वो अंदर था पानी के उतना ही पानी का गहराई है, और जितना बाहर था उतना हम माइनस कर देंगे इसमें से, तो हमारा डेप्थ ऑफ the pond आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए मैंने स्टेटमेंट लिखा है, total length of a pole, total length क्या है पोल का, 10 मीटर 78 सेंटीमीटर। तो यहाँ हम लिखेंगे 10 मीटर 78 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है length of pole remains outside of a pond, कितना लेंथ जो है वो पोल का वो पॉन्ड के पानी से बाहर था, 4 मीटर 83 सेंटीमीटर। तो हम यहाँ लिखेंगे 4 मीटर 83 सेंटीमीटर। तो अब हम इसे माइनस करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा depth of the pond, means जितना लेंथ पोल का अंदर था वो हमारा डेप्थ ऑफ द पॉन्ड हो जाएगा। तो यहाँ पे हम माइनस करेंगे ताकि हमारा क्लियर रहे।
तो पहले हम यूनिट लिखेंगे मीटर एंड सेंटीमीटर, क्योंकि ये मीटर और सेंटीमीटर में है। अब हमें क्या माइनस करना है? Total length of a pole minus length of pole remains outside of a pond. तो टोटल लेंथ क्या है पोल का? टेन मीटर, तो टेन मीटर में लिखेंगे, सेंटीमीटर में सेवेंटी एट। क्या माइनस करना है? ये, तो फोर मीटर हम यहाँ मीटर में लिखेंगे और एटी थ्री सेंटीमीटर में। अब हमें माइनस करना है, माइनस का साइन देंगे और माइनस करेंगे। Eight minus three five, seven minus eight, seven minus eight होगा नहीं क्योंकि सेवन छोटा है एट बड़ा है, तो हमें बोरो करना होगा, तो हम यहाँ से बोरो लेंगे। तो यहाँ देखिए यहाँ ज़ीरो है तो इसके पास भी कुछ नहीं है, तो ये पहले इससे बोरो लेगा, तो ये इससे बोरो होगा तो यहाँ पे हो जाएगा ज़ीरो और ये हो जाएगा टेन। ओके, अब ये, अब ये सेवन इससे लेगा, इससे बोरो लेगा तो ये हो जाएगा नाइन और यहाँ हो जाएगा सेवनटीन। तो seventeen minus eight nine, nine minus four five. तो ये हमारा आंसर आया और यहाँ ज़ीरो है तो यहाँ कुछ नहीं होगा, तो ये क्या आंसर आया? Five metre ninety five centimetre. तो अब इसका हम स्टेटमेंट भी लिखेंगे, हमने क्या फाइंड किया? डेप्थ ऑफ द पॉन्ड, हम लिखेंगे depth of the pond, depth of the pond is equal to five metre ninety five centimetre. Okay, ये हमने फाइंड कर लिया। पॉन्ड का गहराई कितना था? Five metre ninety five centimetre. So students, I hope कि आपको ये स्टोरी सम समझ में आया है। तो ऐसे और भी स्टोरी सम्स है आपके बुक के एक्सरसाइज में, तो आप उसे सॉल्व करोगे। और स्टेटमेंट बहुत से तरीके से हम लिख सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने लिखा है आप वही लिखोगे, आप अपने वे से भी स्टेटमेंट अपना लिख सकते हो, बट वो सही होना चाहिए। Okay, thank you.